आजे दोस्तों हम पहले आपको चारो भूजाव को दिखा देते हैं चारो बगल। करते हैं आपको निकाल कर इसका अंदर का प्रोड़क्त दिखाते हैं उसे पहले इसके आपको परचित कराक्ट दोस्तों जुनिस फोटे नहीं इसके अंदर कोई तूरूटी नहीं तो इसलिए इसके अंदर वी कोई तूरूटी नहीं साइड साइड में पूड़ा थर्मकॉल और देखे रहे हैं कूट लगा कर भेजा गया है जी हां कूट है चलिए दोस्तों अब इसके अंदर भी देखिए दोस्तों एक डबा है डबा के अंदर जो कि आपका सीपीव है जो कि आप लोगा दिया हुआ प्यार है जी हां है गेड़े पंच नहीं है इसमें कुछ नहीं है या सिर्फ ऐसा ही कूट वगेरा है कोटे दोस्तों चरी दोस्तों हम इसको अलग कर देते हैं अब इसको माला करके अब जूनिश । यारो, Micro ATX, CASE Case, इसको हम दोस्तों unboxing करेंगे, दोस्तों जूनिस का लोगो देख लिजी, चलिए दोस्तों यहाँ है हाथ से पकड़ की मतलब रिसीव करने या नि उठाने वाला, दोस्तों यह दूनों बगल दिया है, दोस्तों model number है MA11, दोस्तों देखिए, जूनिस का लोगो वह फिलिफ काट वाले ने कुछ करके लिखा है, दोस्तों इसमें लिखा है 320, ऐसे लगता है, जिसे 320 जीवी हार्टेस के वहीं लिखा गया है, दोस्तों यह model number है, यानि MA11 है, दोस्तों हम आपको बता दे, कुछ इसमें दिया गया है, इसके विस्तार से मतलब made in China कमाल है, यानि दोस्तों चाइना का CPU है, made in China, देखें लिखा हुआ है, made in China, दोस्तों इसमें लिखा है, जो कि मैं आपको बता दिया, दोस्तों साइड साइड में आपको दिखा दिया, अब इसको मैं खोल के दिखाऊंगा, जी हाँ, अब इसको मैं ओपन करके दिखाऊंगा, देख मैं इसके अंदर क्या क्या है सब आपको दिखाने वाला हूं दोस्तो मैं इसका description लिंक डालनुगा आप भी खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद लेजिएगा दोस्तो यदि आप भी जुनिस का CPU खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद सकते हैं देखे दोस्तो इसके यह दोस्तो किस त्रीन कुछ अलग है मेरा देखिए दोस्तों यह कुछ नहीं है एक थर्मकोल है जो की टूटा हुआ है जो समय इस से डीग को मतलब साइड में रख देता हूं इसमें अब कुछ नहीं बचा दोस्तों देखिए साइड में थर्मकोल लगा की भेजा गया है ताकि आप अब हम पलास्टिक हटा दें उसके पहले मापको वायर को पेले दिखा दें किटना बड़ा है काइसा क्या है चले दोस्त till एक भाइर को दिखाते हैं यह यह सीडी है जी हम होड़ा साफ केमरा नहीं दिखाई दे रहा है बहुत लेकिन बहुत नेव है इसमें नहीं आया है प्लास्टिक गरेंगे और दोस्तों कितना बड़ी यह जो कि जूनिश लिखा गए देखे दूस्तों यह जो है यह आफ ऑन यह स्टीड डाइबर इसमें देता नहीं है दोस्तों यह है जो भी आफ ऑन बेटम है जो कि आपको सामने दिख रहा है देखे दोस्तों इस छेद बगेटा दिया गया है ताकि ज्यादा हीट नहों और जो साइड में है उसमें दोस्तों डाटे के बल लगाते हैं और जो पीछे है उसमें पीछे भी डाटे के बल लगाते हैं उससे पहले आप यह देख लिजे पीछे का जी है जो इस सब है डाटे कोल दी है देखे जो कितना सॉफ्ट आपका प्यार दिया हुआ हुआ है कितना बढ़िया है यह और रिशेट बटन है और यह कुछ नहीं है और यह है जो कि दो पिन डाइफ लगाने वाला और बीच में गोल जो दिख रहे हैं वह था दोस्तों एक एरफोन और एक माइक लगाने वाला अब देखिए दोस्तों इसमें आप लगा सकते हैं दो चारी यूएस में में लिंक है और दोस्तों बहुत बढ़ी है